सो आज मैं आपको पढ़ाने वाली हूँ अनुच्छेद लेखन और आप सब अनुच्छेद लिखते आए हैं अभी तक, लेकिन आज का हमारा अनुच्छेद लेखन का विषय है कंप्यूटर का महत्व। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि कंप्यूटर हमारे जीवन का एक महत्वपूर्ण हिस्सा बन गया है तो आइए अब हम कंप्यूटर का महत्व पर अनुच्छेद पढ़ें। कंप्यूटर एक ऐसी चीज़ है जिसके बिना हम अपने जीवन की कल्पना नहीं कर सकते। ये बिल्कुल सही बात है कि कंप्यूटर के बिना आज के आज के टाइम में और इस पेंडेमिक टाइम में हम टेक्नोलॉजी, कंप्यूटर जैसी डिवाइस के बिना अपना जीवन की कल्पना ही नहीं कर सकते, सोच ही नहीं सकते। यह आधुनिक लोगों के लिए जीवन का एक महत्वपूर्ण हिस्सा बन गया है। आजकल लोगों के लिए, आधुनिक मतलब आजकल के लोगों के लिए तो ये बहुत ही महत्वपूर्ण ज़रूरी हिस्सा बन गया है। कंप्यूटर ने मनुष्य के जीवन को आसान बना दिया है। ये सब आप जानते ही हैं कि कंप्यूटर ने हमारा जीवन बहुत ही आसान बना दिया है। कम उम्र से ही बच्चों को सीखने में मदद करने के लिए स्कूलों में कंप्यूटर को अनिवार्य विषय के रूप में पेश किया गया है। यानी स्कूलों में छोटी क्लासेस से ही बच्चों को कंप्यूटर सिखाना शुरू कर दिया जाता है। बच्चों को इसके बारे में अच्छे से बारे में जान जाएँ। इसकी सबसे बड़ी विशेषता यह है कि भले ही मनुष्य इसके उपयोग में किसी प्रकार की कोई गलती कर दे, लेकिन यह सही सूचना देने में पूर्णतया सफल होता है। यानी अगर कभी मनुष्य से कोई गलती हो भी जाए, लेकिन कंप्यूटर से कभी कोई गलती नहीं होती, वह हमेशा सही सूचना देता है। आज कंप्यूटर सभी कार्यालयों, विभागों, विद्यालयों, बैंकों, रेलवे स्टेशनों, बस स्टैंडों आदि के कामों में एक महत्वपूर्ण हिस्सा बन गया है। आप सभी को पता है कि कभी कहीं पर भी हम जाते हैं, किसी ऑफिस में चले जाएं, स्कूल्स में चले जाएं, बैंक में चले जाएं, रेलवे स्टेशंस पे चले जाएं, बस स्टैंड पे चले जाएं, हर जगह पर काम जो है वो कंप्यूटर की मदद से ही हो रहा है। रेलवे स्टेशंस पर बुकिंग जो होती है, टिकट बुकिंग, वो सब कंप्यूटर की मदद से ही होती है। बैंकों में काम सारा कंप्यूटर की मदद से ही होता है। देश व अंतरिक्ष के सभी कार्य कंप्यूटर द्वारा ही होते हैं। ये सब आपको पता है कि हमारा देश मार्स पर गया तो वहाँ पर जाने जा सैटेलाइट्स गए, वो सब टेक्नोलॉजी से ही हुआ ना, कंप्यूटर से ही हुआ। इंटरनेट इसकी विशेष देन है और हाँ, इसके लिए सबसे ज़रूरी चीज़ है।
इंटर ऑनलाइन क्लासेस लेने में भी मदद करता है और आप इंटरनेट से किसी भी तरीके की कोई भी महत्वपूर्ण सूचना जो भी आप चाहते हैं वो ले सकते हैं। लेकिन कई बार बच्चे व कुछ लोग इसका गलत प्रयोग कर गुमराह हो जाते हैं। कई बारी बच्चे या कोई ऐसे लोग इसका गलत यूज़ करते हैं, गलत प्रयोग करते हैं और धोखाधड़ी में पड़ जाते हैं, जो कि गलत है। हमें इस उपयोगी साधन को सही रूप में ही प्रयोग करना चाहिए। ये उपयोगी साधन जो हमें मिला, इसका हमें सही तरह से प्रयोग करके ज़्यादा से ज़्यादा इसका फ़ायदा उठाना चाहिए। ये बेटा आपको मैंने कंप्यूटर का महत्व समझा दिया है, लेकिन ये सेम कंप्यूटर का महत्व विषय का अनुच्छेद आपकी पाठ्य पुस्तक में भी दिया गया है। व्याकरण की पाठ्य पुस्तक में आप इसको वहाँ से भी पढ़ सकते हैं, वहाँ से भी लर्न कर सकते हैं। और अगर आप चाहते हैं कि मैम वाला ये वाला लर्न करें तो आप ये भी कर सकते हैं। और इसके अलावा अगर आप अपना लिखना चाहते हैं तो आप वो भी लिख सकते हैं। धन्यवाद, आपको यह समझ में आ गया होगा। आपका।